अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? होप you सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ आप लोग की दुआओं से और मोहब्बत से। और जी मुझसे काफ़ी लोग पूछ पूछ रहे थे आप ये आप चटनी की रेसिपी बता दें, पंजाब वाली चटनी की। तो चलिए मैं आपको पंजाब वाली चटनी की रेसिपी बताती हूँ। अच्छा, ये पंजाब वाली चटनी है, इसमें अनारदाना मिक्स नहीं था तो इसको मैं अनारदाना डाल के इसको मैं ग्राइंड कर रही हूँ। अच्छा, इस चटनी में जो जो मिला था ना, अच्छा इस चटनी की सबसे ख़ासियत बात जो थी जिसके इसका टेस्ट है वो डबल तिबल हो जाता है, वो ये था कि इसको ना चक्कू बट्टे पे पीस रहता है, जो लोहे का चक्कू बट्टा होता है ना, उसे हाथ से मतलब पीस रहता है। तो इसमें जो बड़ी वाली मिर्चें होती हैं ना, लाल वाली हरी मिर्च जो सुखा देते हैं, वो उनको भिगा के रखते हैं, फिर वो डालते हैं साथ में लहसुन। अच्छा, इनकी टेक्निक ये है कि ये डालते रहते हैं और कूटते रहते हैं एक एक चीज़ को ना। जैसे इन्होंने मिर्चें कूट ली काफ़ी सारी, फिर उसमें काफ़ी सारी लहसुन डाला, फिर उसको कूटा, फिर उनको मिक्स कर लिया दोनों चीज़ों को, फिर उसमें ज़ीरा डाला, उनको उसको मिक्स करके उन तीनों चीज़ों को मिक्स किया, फिर उसमें जो लहसुन वगैरह डालते हैं उसको मिक्स किया, उसको कूटा। मतलब एक चीज़ डालते रहते हैं ये लोग, उसको कूटते रहते हैं और साथ में मिक्स करते रहते हैं। ठीक है जी, ये सब चीज़ें उन्होंने हरा धनिया डाला था इसमें, साब वो लाल मिर्च, मैंने तो खैर हम तो अब यहाँ पे हमारी वो मिलती नहीं है लाल वाली सूखी मिर्चें, तो मैं वो उन लोगों ने वो जो हरी मिर्च होती है ना लाल वाली बड़ी सी सुखा लेते हैं, वो डाली थी, लहसुन डाला था, थोड़ा सा इन्होंने हरा धनिया ऐड किया था, ज़ीरा ऐड किया था। इसको उन्होंने काफ़ी टाइम तक बिल्कुल एकदम पेस्ट बना लिया था पीस पीस के हाथ से ही। ठीक है जी, तो इसमें अनारदाना भी डलता है, लेकिन मेरे में अनारदाना नहीं डाला था, मैं कहा मैं घर जाके डाल लूँगी। तो अब उस चटनी में मैंने अनारदाना डाल के उसको ग्राइंड कर लिया है। पंजाब वाली चटनी आप लोग को रेसिपी पता चल गई है। अब वो चटनी मेरी रेडी हो गई थी, तो यहाँ पे मैं अब हरी चटनी रेडी कर रही हूँ। इसमें मैंने हरी मिर्चें, थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा अदरक का एक टुकड़ा और साथ में हरा धनिया और पुदीना। अच्छा, हरा धनिया की ना मैंने डंडियाँ भी ली थी, आप लोग हरा धनिया की डंडियाँ लें, यकीन माने उससे टेस्ट जो है ना बहुत मज़े का लगता है। आप लोग डंडियाँ वेस्ट ना क्या करें, डंडियाँ भी डाला करें। देखें मैंने डंडियाँ भी ऐड की हैं, साथ में मैंने आधा कप पानी डाला है और इसमें मैंने नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लिया। अच्छा, फिर मैं बता देती हूँ, इसमें मैंने हरी मिर्चें ली हैं, ये मैं क्यूब्स बना के रखूँगी रमज़ानों के लिए। एक क्यूब्स निकालें आप, आपकी वेस्ट भी नहीं होगी और आपके डेली सालन में भी यूज़ कर सकते हैं, आप दही बड़ों में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने दही बड़ों के लिए बना के रखी हैं अपनी चटनियाँ सारी। अच्छा जी, ये सब चीज़ें मैंने डाल के ना, हरा धनिया, पुदीना, लहसुन, ज़ीरा, अदरक का टुकड़ा, पुदीना, हरा धनिया और साथ में नमक डाल के मैंने उसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया। और ये हमारी मज़े वाली सी ग्रीन चटनी भी रेडी हो गई है। वहाँ हमने पंजाब वाली चटनी में अनारदाना भिगा के रखा था, वो डाल के उसको हमने ग्राइंड कर लिया अच्छे से। मज़े वाली वो खट्टी सी, वो थोड़ी ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी सी, तो उसमें अनारदाना मिला ना, वो और डबल हो गई इसका मज़ा ना। तो आप ये पकौड़ों के साथ भी, मैं ये पकौड़ों के साथ निकालूंगी। और जितनी चटनियाँ मैंने बनाई थी ना, ये दोनों चटनियाँ, इनको मैंने क्यूब्स में डाल के भी रखा है। मैं आगे, आगे जाके आपको दिखा दूँगी। मैंने क्यूब्स में डाल के उनको फ्रीज़ कर दिया। अब यहाँ बन रही है बहुत इंपॉर्टेंट चटनी, और इस चटनी से ना पूरे किचन में जो महक हुई थी ना, ओहो हो, इसका राज बताऊँगी कि इस चटनी में महक कैसे हुई थी। अच्छा, ये मैंने इमली भिगा के रखी थी एक कप, इसको मैंने दो घंटे बस भिगा के रखा था, अच्छे से ये फूल गई। अब इसका हम इसका हम पूरा पल्प निकाल लेंगे, मतलब जितना इसका गूदा है ना सब हमने निकाल लेना है। तो इसको अपने हाथ से अच्छे से मसल मसल के ना आपने सारा गूदा इसका निकाल लेना है। पानी डाल डाल के मैंने इसमें पानी भी ऐड करा था, साथ में मैंने हाथों की मदद से ना इसको अच्छे से मसल मसल के सारा इसका जो हमारा काम की चीज़ थी वो मैंने इसका निकाल लिया। ये देखें ये इतना निकला था। मेरी कम फैमिली है, मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ, आपकी ज़्यादा फैमिली है आप इमली की क्वांटिटी बढ़ा लें, ठीक है जी। लेकिन साथ में देखें मैंने डबल पैन डबल चूल्हा इस्तेमाल किया, वो किस लिए, वो मैं इसमें जो लोग कच्चा मसाला डालते हैं ना ये इससे ना मज़ा नहीं आता। अब देखें मैंने साबुत मिर्चें, ज़ीरा और साबुत धनिया ये मैं डाल के ना हल्की आंच पे ना इसको मैं देखें मैंने आँच स्लो कर दी और अब इसको मैं ड्राई रोस्ट करूँगी, मतलब इसको मैं हल्का सा भूनूंगी ताकि इसमें स्मेल आ जाए, इसका कच्चापन सब ख़त्म हो जाए, ठीक है जी। यहाँ पे हमारी इमली उबल, इमली का पानी हमने चढ़ा दिया है और वहाँ पे हमारा मसाला हो रहा है। अब इस इमली में जो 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 चीज़ें डलेंगी वो आप ध्यान से सुन लीजिए और आप इस मेथड से बनाएंगी ना, यकीन माने आपकी जो इमली की जो ये इस चटनी की खुशबू है ना पूरे घर में घूमेगी, इतने मज़े की थी। देखिए मैंने इसमें छः से सात चम्मच जो है ना चीनी के ऐड किए हैं, ठीक है जी। मैंने मैंने आधा कप इमली ली थी तो उसमें मैंने छः चम्मच चीनी के ऐड किए हैं। आप इस तरह से इसको डबल भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा ये जब इसको मैंने ये ऐड किया, अब इसके बाद जो है ना मैं इसमें जो मसाले जाएंगे ना वो मसाले बता देती हूँ। साथ में जो हमारा मसाला ड्राई रोस्ट हो रहा है इसको भी मैं अच्छे से भून के इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। ये देखें ये हमारा मसाला हो गया रेडी। अब इसको मैं ग्राइंड करूँगी। अब इसको मैं इसको ठंडा करके आप ग्राइंड करें, इससे जो इसकी खुशबू है ना वो डबल हो जाएगी सीरियसली। अब इसमें जा रहा है हमारा नॉर्मल नमक और ये जा रहा है काला नमक। काला नमक आपने बिल्कुल मिस नहीं करना, ये लाजमी डालना है, ये इसमें जान डालता है। और साथ में जो मसाला हमने भुना था वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं और इसको अब हम पकाने छोड़ देंगे जब तक ये थोड़ी सी थिक हो जाती है। अच्छा ये ठंडा होने के बाद वैसे ही थिक हो जाती है, ठीक है। ये दही बड़ों की आपकी ना स्पेशल चटनी होती है जो हर घर में रमज़ानों में इस यूज़ की जाती है इमली की। ये बहुत यमी बनी थी, देखिए थोड़ी थिक हो गई है। अब ये इसको मैं ठंडा करने जब मैंने रखा था ना, अभी तो मैंने डिश आउट करके आपको दिखाया है, लेकिन जब इसको मैंने ठंडा करने रखा था ये और थिक हो गई थी, ठीक है। आपकी थिकनेस और जो आप लोगों ने जितना गाढ़ा रखना है जितना पतला रखना है ये सब आप पे डिपेंड करता है, ठीक है जी। ये देखिए हमारी तीनों चटनियाँ रेडी हो गई हैं। पंजाब वाली चटनी में मैंने अनारदाना डाल के उसको किया, ग्रीन चटनी बनाई, साथ में हमने खट्टी मीठी स्पेशल रमज़ानों की चटनियाँ बना के रख ली हैं। अब ना आप इस चटनी को तो आप डिब्बे में डाल के रख लें, ये ख़राब नहीं होगी नीचे भी। अच्छा वो दो जो चटनियाँ हैं ना उनको मैंने फ्रीज़ कर दिया है क्यूब्स में डाल के, ठीक है। उसको इससे आसानी ये होगी कि आप जो है ना रोज़ एक क्यूब्स निकालें और यूज़ कर लें, आपकी वेस्ट भी नहीं होगी और बेहतरीन काम हो जाएगा। ये देखें मज़े मज़े की हमारी तीनों चटनियाँ रेडी हैं। ये देखें आप लोग ये बनाएं और इंजॉय करें और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी है मेरी चटनी की रेसिपी। और ये अनारदाने वाली चटनी है पंजाब वाली, ओ हो इसके तो अलग ही मज़ा था भाई। आप लोग इंजॉय करें इस चटनी को और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और साथ में मैं इसको फ्रीज़ करने का तरीका भी आपको बता देती हूँ कि आप बर्फ़ की क्यूब्स लें और उसमें इसको आप फ्रीज़ कर दें। मज़े मज़े की मज़े की चटनी आपकी रेडी हो गई है। अब ये देखें मैंने जो चटनी बनाई थी ना पंजाब वाली चटनी और साथ में अपनी हरी चटनी, देखिए हरी चटनी को मैंने क्यूब्स में डाल दिया। अभी पंजाब वाली चटनी को भी मैं क्यूब्स में डाल के रख रही हूँ।
ठीक है जी, इससे ही आपकी चटनी वेस्ट नहीं होगी और आप जब आपका दिल चाहे आप एक निकालें और यूज़ करें। और जब ये आपकी बर्फ़ की क्यूब्स जम जाएँ तो आप इसको ज़िप लॉक बैग में या किसी शॉपर में डाल के रख लें और आराम से एंजॉय करें। ये दो से तीन महीने तक चटनी आपकी कहीं नहीं जाएगी ईज़िली, और आप चटनी में चावलों के साथ, आलू के साथ आप इंजॉय करें। ठीक है जी, दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।